जहां पर मैं स्वत खड़ा हूँ वो है आंधरप्रदेश का एक शहर श्री हरी कोटा इस जगह और दिन का हमारी लिए खास महत्व है इसकी वज़ाए है इंडियान सेटलाइट रिसर्च इसरो का निर्मेद किया GLSV F6 रॉकेट भारतिया साइंटिस्ट यहां से रॉकेट एक और किर्तिमान इस्ताफित करने जा रहे है इसकी उल्टी गिंती ओल्रेडी शुरू हो चुकी है यह रॉकेट इंडिया से ही क्यों लॉंच किया जा रहा है कोई न कोई वजह तो जरूर होगी इंडिया सूपर पावर बनने जा रहा है इंडिया से आज एक रॉकेट क्या रहा है पता सकते हैं यहां से रॉकेट क्यों चोड़ रहे हैं देश से रॉकेट लॉंच करने पे आपकी क्या राया है नमारी राय से क्या फ़रेक पड़ेगा सर मैंने कलेक्टर की जॉब से रिजाइन करने का फैसला किया है यह जॉब एक परपस से जॉइन की थी ना कि सालरी के लिए यह जॉब एक जरिया था ताकि जनता के बीच रह सको उनका भला कर सको शायद अब तक पावर और पॉलिटिक्स का खेल आप नहीं समझ पाईं या फिर जान बूच कर अंजान बन रही हो क्या ये भी इनक्वाइरी का एक हैसा है इसे अदर्वाइस मतलें, एज योर सीनियर शुब चिन तक होने के नादे पूचा सर, मुझ पर चल रही इनक्वाइरी के हैड है आप पर मैं इस पावर पॉलिटिक्स का महरा नहीं हूँ आम अदर्वाइस डेमोक्रेट और वही रहरा जाती हूँ आपके द्वारा इशू सस्पेंशल लेटर में आपने सिर्फ पॉइंट थी का रिपलाई दिया है मैंने अपने पावर्स को मिस्यूज नहीं किया अगर किया होता, तो उसके इंप्लिकेशन इतने सीवियर नहीं होते जितना कि उस वक्त कोई हाट डिसिजिन ना लेने पर होता जिसे आप पाव़ पॉलिटिक्स का नाम देते हैं, उसे मैं अंटी डिमोक्रेट का नाम देती हूँ जिन लोगों के डेमोक्रेसिक राइट्स के लिए इतनी कंसर्ड हो रही हो और वो जाहिल लोग डेमोक्रेसिक का मतलब तक नहीं जानते उन अनपन अंडर सेविंग लोगों के लिए लड़ना मेरी नजर में बेवकुफी है क्या ये उनकी गलती है? जननता को उनकी राइट्स बताना गवर्मेंट का करता भी नहीं है क्या? गवर्मेंट की जाब करने वाली सरकारी ओफिसर गवर्मेंट पर ही उंगली उठा रही? I don't understand. तुम गवर्मेंट के साथ हो या उसके खिलाफ हो? देश के लोग ही गवर्मेंट बनाते हैं. आपकी नजर में गवर्मेंट क्या है? वैसे भी मैं सरकारी ओफिसर नहीं रही. एक फर्मर कलेक्टर हूँ जिस पर इंक्वाइरी बैठी है. This is the problem with you. ये एक ओफिसियल प्रोसेस है. क्यों इसे एमोशनल इशू बना रही हो? मैं समझ सकता हूँ कि उस वक्त उन हालात में कैसे तुमने रियक्ट किया होगा. सिर्फ तुमसे यहां तीन मिनट बात करके, बात को समझो. ऐसे किसी एक्सिडेंट के साइड पे तुम्हें या हमें एमोशनल होने की या फिर उससे चैलेंज के तौर पे पस्नली लेने की ज सकता हुँ क्या हुआ पेट्रोल नहीं है क्या पूछ रही है सुबभ फूल था तेरे निकम्मे भाई ने खाल ने कर दिया सार पेचला रख लख लगा उसे गाड़ी देने से पहले मुझे पूछा था गया सर्वन का फोन लगा रही हूँ उसे पेट्रोल आने करी बोलती हूँ पानी की बोतल भी मंगवा लूँगी प्यासे गला सुख रहे है मेरा फोन नहीं उठा रहा है अपने फोन से करो ना फोन कहीं रख के पता नहीं क्या है क्या कर रहा होगा कहाँ चरी गई? दंशिका! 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 कहाँ.. साप इधर हो एंशीका बहुत हो गया पत्थर भेको चलो यहां से एक गाड़ी किसकी है क्या पता शाद हमें पानी मिल जाए उनसे क्या चाहिए पीने का पानी मिलेगा बस यही आखरी दो बोतल हैं हमारे पास आगे पानी नहीं मिलेगा यह कोल्डरिंग ले लो नहीं मडम गला खराब हो जाएगा पानी दीजे न अच्छा यह बताओ क्या वो तुम्हारी बेटी है आहां मेरी बेटी है वो उसकी उमर क्या होगी? चौथा साल लगा है भी उसे पोलियो ड्रॉप जीए न? नहीं मडम यह कैसी आवाज है बहुत ही सूरीली है आवाज तो किसी पक्षी की है पर दिखाई नहीं दे रहे एक खास गौरया है सिर्फ गर्मियों में दिखाई देती है जादा तर अके लिए घूमती है यहीं उड़ती रहती है बच्चे भी आसानी से पकड़ लेते हैं उसे इतना ही नहीं अपने अंडे पकड़ंडियों पर देती है रात को जब जानवार घूमते हैं तो खास आवाज निकलती है बच्ची को नीचे उतरो मेरी बेटी दंशिक है हाई तुमारा नाम क्या है? दंशिक है कोई कवीता सुनाओ चिडिया रानी चिडिया रानी तुम पेड़ों की ही रानी सुबसबस उठ जाती है जाने क्या करती है तुम भी पढ़ने को जाती हो या नौकरी को जाती हो शाम से पहले आती हो या बच्चो का दाना राती है बहुत अच्छे चलो मूँ खोलो तुम्हें एक चॉकलेट खिलाती हूँ सुना है इस जगे से कोई रॉकेट लॉंच होने वाला है हाँ मैटम उस दिन पूरा गाउं जश्न मनाएगा कोई आदमी काम पे नहीं जाएगा काम में मिठाई बाटी जाएगी मंदिर में पूजा भी होगी रॉकेट के उड़ने पे तुम्हें इतनी खुशिकियों यह इज फोटो को हम बैनर में डालेंगे लोगों का भरोसा बढ़ेगा हम पर अच्छा वहाँ एक बाइक है जिस पर घड़े लटके हुए है मुझे इलाका सूखा ग्रस्त लगता है अगर किसी एंजियो या रिपोर्टर की नजर पढ़ गई तो खामखा इशू बन जाएगा ऐग करो मा बेटी की अलग से फोटो ले लो और दोनों खुशाल दिखने चाहिए फोटो में ठीक है सर क्या मैं एक फोटो ले सकती हूं जरूर लीजिये एक फोटो ले लो ठीक है आप वहां कड़े हो जाओ आगे आईए मुखोलो मेडम रेडी हैं आप मेडम पीछे कुछ यह रमार रोक थोड़ा पेट्रोल चाहिए था अरे तीन दिन पहले मैंने 30 रुपए का भरवाया था तुमसे मांगने वाला था तो मुझसे ही मांगने लगे ठीक है जा यह नर्स किसका इलाज करने आई ये खेतों में बच्ची को पोलियो ड्रॉप दे रहे हैं पिलाने द है कि जिस्ते उमर भर प्यास ही ने लगे है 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 मेरे पापा हा रहे है है अच्छा तो इस्कूल जाने के नाम पर यह यहां तैरने आता है आज पुरा करता हूं तेरे तैरने का शाओ गब तक साफ जादे अंदर छपके बैठते हैं मंटू वह पानी के भीधर है न अब जाओ यहां से जब तक आप नहीं जाओगे वो नहीं निकलेगा जाओ आप मंटू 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 जानवर हो क्या जानवर हो क्या पापा चले गई क्या तब से चला रही हूं तब ही नहीं सुनता निकल चल दिया क्या जाने के बजा यहां पानी में खेल रहा है पढ़ाई कर ले बरना मामा की तरह मसदूरी करना पड़ेगा दिखता ने आए दिन इसे लोग कुछ न कुछ बोलते ही रहते हैं और मार भी खाता रहता है स्कूल में मार पड़ते हैं तॉ क्यों मारेंगे जो पड़ाई करते हैं उनको वि मारते हैं वो राक्ष्यस बोल राक्ष्यस नहीं उन्हें अमराज का बाप भी बुलाता है ये बुलाया तो आपको मिलिची क्यों लगी? तेरे बाप लगता है बो मामा से ऐसे बात क्या करते है इसे ही पुरा बोल सकता हूं मैं बत्तमीज कही का मैं बत्तमीज नहीं हूं सुना दिदी क्या हाल हो गया इधर का एक भी पेड नहीं है कैसे जिएंगे यहां के लोग आजकल सबको लकणी का दर्वादा चाहिए खिड़िया चाहिए फिर खुदी शिकायत करते हैं कि हवा नहीं आ रही है तुम लोगों को याद है ना जब हम लोग छोटे थे तो यहां पेड़ों के पीछे लुकाची भी खेलते थे अब कोई खेल सकता है और इनी पेड़ों पे लड़किया सावन में जूलती थी और हम यहां से फल चुरा के भागते थे सुन सिर्फ यहां के जंगल नहीं उजड़े बचपन की यादे भी धुल्ली पढ़ने लगी है अब तो लगता है पेड़ पोदों की जगे सीमेंट के जंगल बज जाएंगे है हाँ बोलो समित्रा अच्छा सुनू मंटू को एक कान से सुनाई नहीं दे रहा है मैंने देखा उसके कान से पस निकल रहा है उसे फोन तो दो ले बात कर बेटा कब से सुनाई नहीं दे रहा है कल रात से पापा मा को फोन दे ज़र समित्रा अच्छा बताओ क्या करूँ आज शाम को डॉक्टर के बस ले चलेंगे इसे, सोचा था एक दिन का पगार बचा लूगा, दवाबजादे ने अपने कान खराब कर लिए, कुछ रास्ता निकालना पड़ेगा वरना हजार रुपे तो गए, क्या कहा, शांती डॉक्टर, एक खरोच के इलाज के लिए तीन देन बुलाती है, तो कान का दर्ध ठीक करवाने जाएगा, तो वो तीन महीने में तेरा मकान ही गिर्वी रखवा देगी, देखो, फिकर मत करो, डॉक्टर के पास नहीं जाएंगे, आप सीधे दवाई की दुकान से दवाई खरीद कर लेकर आएगे, ये गलत होगा, कितने भी पैसे क्यों न लगे, कान के दॉक्टर कोई दिखाते हैं, भूल गे, मुझे दंशी का के लिए केक लेनी जाना है, कत्तूर, कत्तूर, सुनाएं, वहाँ कोई तालाब या जिल नहीं है, सिर्फ खारा पानी है, उसी में तो तेहरते हैं, कान में खारा पानी जाने से पस बनता है, ये ड्रॉप दे रहा हूँ, इसे 24 गंटे में कान में तीन बार डालना, कितना हुआ, 25 रुबे, बंद करी से, फाइनल रेस तो देखने देती, सोना मत, कान में दवाई डालनी है, उसके बाद सोना, सुनो, पानी का रेस देखता रहता है, तेहराकी का बहुत शौक है उसे, ए, अपना काम कर, क्यों, इसमें बुराई क्या है, ए, जाके उससे बोल, तेहराकी भोल जाए, थोड़ा पढ़ाई में ध्यान लगा है, यहाँ पर तेहराकी के लिए कोई जगे नहीं है, खेल जिन्दगी बन जाएगी उसकी, गला दवा दूँगा उसका, दुबारा देखा तो, कभी कबड़ी का खिलाडी था मैं, ताकत बहुत थी मगर पढ़ाई में थास, आज तक भुगत रहा हूँ, अपनी सारी पुष्टेनी जायदाद खो चुका हूँ अब तक, आज पेंटिंग करके गुजारा करते हैं हम, बच्चों को खिलोना भी नहीं दिला सकता, जिस गरीबी ने आपकी कबड़ी छुड़वाई, क्या वही गरीबी इसे पढ़ने देगी? एक उम्मीद तो है, किसी तरह पढ़ लिख जाएगा तो आगे जाकर कुछ काम करेगा, समाज में थोड़ी इज़त तो होगी? आपकी जिन्दगी उसकी जिन्दगी से अलग है, सुनिया आप अपनी नाकामी की कहानी उस पर मत थोपा करो, एक बार इसे तो देखो मुझसे कह रही हो, मुझे वो दिन याद है, मुझे देखकर पानी में छिप गया था वो, सांस रुक सी गई थी, एक बार तो लगा कि मैंने अपने बेटे को खोई दिया है जानता हूँ वो हुनर बंद है, फिर भी उसे तेरने से रोक कर पढ़ने के लिए कह रहा हूँ तुम्हें लगता होगा कि मैं गलत हूँ, लेकिन मैं क्या करूँ बताओ, अगर मैं गलत हूँ तो भगवाद मुझे हमेशा के लिए उठा ले ऐसे बाते क्यों करते हो एक बार आओ ना मन्तु चागरा होगा बेटा, सो गया क्या कबड़े, कबड़े, कबड़े मा, आपको कुछ दिखाना है क्या है? यह तो हेलमेट जैसा कुछ है पापा, मुझे यह खरीजना है अरे हेलमेट ही है, इसे पहनने से पानी कान के अंदर नहीं जाता कभी पेंट कॉपे के लिए नहीं पुछा फिर से पानी में तेरने जा रहा है तू किसी दिन के रेक कान कुतर दूँगा मैं आचा, कल्चुन में सबजी लेकर आना क्यों उसे सर पे चड़ा रही हो अरे, कल रात को समझाया था ना बच्चों को नहीं डाडते और आप डाटे जा रहे हो पीठ पे पानी डाल बाप हूं मैं दुश्मन नहीं लाँ दंबक बहुत तीज है इनको नहला दू ठीक है मंटो तैरना इसलिए आना चाहिए कि डूबने से बच सकें लेकिन सिर्फ तैरने से जीवन नहीं चलता समझ गया है फिर से वही रागल अपना शुरू कर दिया आज तो आपना अपने आपी नहा लो तू इधरा चला इधरा तू भी ऐसे ऐसी हरकते करते हैं कि डाट खानी पड़ जाती है जब तक तेरा कान ठीक नहो इससे पहन का नहाना ठीक है चला आज से यही नहाना यही तेरे लिए तलाब नदी और समुंदर है फिर से कांदर की शिकायत की ना तो तेरे कान खीच कर हाती जैसा लंबा कर दूँगी जब देखो अपने बाप से डाट खाता रहता है इतने सारे के कौन सा चाहिए मुझे ये वाला चाहिए ये क्या सूंग रहा है इधर देख ये कौन सा वाला है ये वैनिला है पास सो का और ये छे सो का और वो स्टॉबरी छे सो पचास का ये वाला वो नीचे वाला हम वो तीन सो पचास का है अच्छा ये ही दे दीजे नाम लिखना है हम क्या नाम लिखू दंशिका अच्छा ये बताओ नाम हिंदी में लिखना है या इंग्लीश में किसी में भी लिख दो इंग्लिश में लिखो इंग्लिश नहीं आती क्या सरकारी स्कूल में पढ़ते हो क्यों आप समझ नहीं पाओगे क्या अरे अगर तुम उर्दु में लिखोगे तो भी हम समझ जाएंगे वो सब बाते चोड़ो उस परिवार के साथ तुम्हारा क्या रिष्टा है ये मुझे बताओ पानी दो, पानी सबका हक है पानी दो, पानी दो जो फरीओ, ठीक है नमस्ते मेडम, आपको इस रास्ते से नहीं आना चाहिए था, क्यों? आप यहां से गुजरने वाली है, ये जानने के बाद गाउवाले यहां इकठा हो गए है, क्या समस्या है उन्हें? पानी की समस्या मेडम, क्यों? यहां वाटर टेंक नहीं है, वाटर प्लान पर अमल नहीं हो रहाँ? यहां कुल मिलाके तीन टेंक है मेडम, पानी का लेवल नीचे होने की वज़े से खारा पानी आता है ठीक है, तुम लोग यही रुको, मैं उन लोगों से बात करके आती हूँ मैडम, आपको तो फंक्शन में जाना है न? उसे कैंसल कर सकते हैं, पबलिक सर्वेंट होने के नाते हमारी पहली ड्यूटी पबलिक की हेल्ट करना है, समझे? पानी दो, पानी दो, पानी दो, पानी दो, पानी दो, पानी दो, पानी सबका हक है, पानी हमारा हम है, पानी सबका हक है, पानी हमारा हम है, अधिकारी क्या गया, ऐसे पेश आते हैं, इजब ताम की कोई चीज नहीं है, अधिकारी का इज़त करने से हमें परहज नहीं है, ले मैं आप लोगों से कुछ कहना चाहूंगी, न्याय मांगना आपका हक है, लेकिन उसके लिए दूसरों को तकलीफ देना गलत है, वहाँ देखिए, कितनी गाड़िया रुकी है, बच्चों को स्कूल पहुँचना है, किसी को ओफिस जाना है, और किसी को हॉस्पिटल भी जाना सकते हैं, मैं कह रही हूँ, ना बात करूँगी, लेकिन पहले स्कूल बस को जाने दीजिए, प्लीज आप सब लोग इस सरफ आजाएए, मैडम, आपने कहा कि बच्चों को स्कूल जाने दे, हम उन्हें स्कूल तो भेज देंगे, लेकिन क्या वहाँ उन्हें पानी मिलेगा अगर पानी नहीं मिला, तो गाओं का कोई भी बच्चा कभी भी स्कूल नहीं जा पाएगा, मैडम आज की तारीख में पानी का संकट कोई साधरन समस्या नहीं है, अगर खुल के कहूं तो ये प्रॉबलम कुछ ब्रश्ट लोगों की देन है, इस समय आपकी समस्या का मैं एक सलीशन निकाल सकती हूँ आपकी बात पर हम कैसे यकीन करें? अरे मैडम, जमीन में बहुत गहराई तक पानी नहीं है, यहाँ एक ही दुकान है, जो पानी बेसता है, अब उससे पानी कैसे मिल जाता है मैडम, ये भी एक राज है, हमारे पेडों को देख लो, किसी भी पत्ते को हाथ लगाओ, तो पतजड के सुखे पत्ते की तरह बिख प्रही होती है, कुछ समय पहले लोग महामारी से जानवरों की तरह मर रहे थे, लेकिन अमीर ताकतवर लोगों ने उसमें भी फायदा ढूड लिया, बिमारी के लिए तो दवाई मिल जाती है, लेकिन प्यास के लिए क्या इलाज है मैडम, सिवाहे लोगों को मरते देखने क्या हमारा कुछ नहीं हो सकता मैडम, मैं तुमारे पिता के उम्र का हो, मैं तुमारे समने हाथ जोड़ता हूँ, एक बाप अपनी बेटी के हागे हाथ जोड़ रहा है, हमारे लिए कुछ करो बेटी, नहीं तो यहाँ सब मर जाएंगे, हमारे लिए कुछ करो, हमारे लिए लेकिन प्यास के लिए क्या इलाज है मैडम सिवाहे लोगों को मरते देखने के हमारे लिए कुछ करो बेटी जी मैडम अभी अभी एक वाटर टैंकर यहां से गुज़रा है चेक करो वो कहा जा रहा है अभी देखता हूं मैडम हाँ बोलो मैडम यहां पर एक बस खराब हो गई है यहां करीब 45 टैंकर्स है यह सारा पानी होटल्स और बड़ी बिल्डिंगों के कंस्ट्रक्शन के लिए सप्लाई किया जाना है सभी टैंकर्स को सीज कर दो और गाउं ले चाओ इमारतों से ज्यादा काउवालों को पानी की जरूरत है यमुना ने ग्यारा सो की बोली लगाई यमुना ने ग्यारा सो की बोली लगाई मेरे बारा सो लगाओ सुमित्रा ने बारा सो की लगाई है कोई और है दीदी मेरे तेरा सो रुपे लगाओ तेरा सो, रजनी के तेरा सो, रजनी के तेरा सो, दीदी, मेरे चौदा सो लगाओ, सुमित्रा के चौदा सो, सुमित्रा के चौदा सो, मेरी और से पंदरा सो, यमुना की पंदरा सो, यमुना की पंदरा सो, कहा है यमुना दीदी, इससे क्या होगा, बच्चों की स्कूल की फी चाय का ताइम हो गया चलो जाय पीलो सार अजया है इधर आओ यहाँ चाय पी लेते हैं मुझे मुझे दो ए दंशिका कहा है वो उस तरफ गई है दन्शिका दन्शिका अरे कहां गई होगी आ जाएगी वापिस दन्शिका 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 एएएएएएएएएएएए तंजी को देखे जंजी को देखे जंजी को देंशिका देंशिका सुमित्रा तुम्हारी बच्चिय यहां है क्या हो गया छोटी सी बच्ची वहाँ गया रुख्ण अफिसमेट तुम वहामज़ा यही रुख वहामज़ा क्या हो अउका? दंशीगा! सुमेत्रा, रोगा! सुमेत्रा, रोगा! दंशीगाÖ ब망 risky दंशीगाW सुमेत्रा, सुमेत्रा. समीत्र कुछ नहीं होगा तरी बच्ची को समीत्रा उज्जा हम निकाल लेंगे कि इसमक तुम लोग कहा पर हो एक खेत में सा कर्तूर गाव में सर जल्दी पहुंचिए ना सर जल्दी किजिए सर क्या का फॉन पे पहले बात हुई थी अब तो फोन ही निए ज़दी करो अधर पिछे रहो ना थोड़ा पिछे रहो दे तो तो कुछ दिखाई नहीं दे रहा है बहुत ही अंदर अंधेरा है दंशिका दंशिका तुम कुछ बॉल क्यों नहीं अरे सब लुक शांत रहो वो किया है अबने हो सकता है के लेक्टर्स आपकी तरफ से कुई मताता आए जल्दी अरे किती छोटी बच्ची है कुमार तका हो मेरा फोन लेकर आए ये कुमार फोन लेकर क्या इसकी गहरा है किती होगी तक रिवन शतीस पीट है ये जल्दी से रच्ची है लेकर आओ है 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 कि या ज ऊड़ि पदा सर जाकर देखता है है जल्दी चेक करो डिके तव कि इसको तूल्स लाकर दो हलो हलो उसको में नीचे डाल रहा हूँ उसके आवाज डूर्ड करने की कोशिश करूँगा शोर मत मचाना अरम से अरम से धीरे धीरे ले जाओ धीरे इसकी मां को बलाओ जाओ जाओ इनको यहां से लेकर जाओ वर्दा बच्ची डर जाएगी अब इन्हें लेकर जाओ एबसाँ नजई का से असार से एकर जो करेंगी और से कम को भाद नियां तुम्हारे बापा कोभी आरे खोब भाद यह लेएज अवलाद ही रहाएज कोभी निकाल लेगे तुम्को क्या होगा नंची का नंची का नंची का अरे बच्ची कैसे है अध। कुछ आवास आ रही है क्या क्या आप लग थोड़ी देर चूप रहा होगे तुम्हे ई पा सुझ मैं नंची का नंची का कुछ बोलो बेटी हम लोग तुमको निकाल लेंगे घबराना अब डरने की कोई बात निये तुम्हारे पापा वो भी आ रहे दंजी को मा मुझे टेल लग रहे मुझे आसली जो दुपाओ अड़ी मंजी समझ में नियारा हुआ क्या है जल्दी करो लेट हो रहा है सर एंबुलन्स आगे नहीं आ सकती उसका रास्ता भी रूख क्या है दंजी का क्या तुम मेरी आवाज सुन पारी हो हम नीचे रस्षी भेक रहे हैं उसे पकड़ लेना शायद आपकी आवाज नहीं सुन रही है दंशीका दंशीका उस रस्षी को पकड़ लो बेटा सुन रही हो ना रस्षी को पकड़ लो शायद आपकी आवाज नहीं सुन पारी हो सकता है कि नेटवक ना हो नमस्कार, आज कतूर गाउं में किसान की बेटी बोर्वेल चुप, ये बंजर जमीन है सालों से बारिश नहीं हुई, खेती कहां से होगी आज कतूर गाउं में रहने वाले एक परिवान की चार साल की बेटी जिसका नाम दंशिका है, वो खेत में खेल रही थी कि अचानक एक खुले पड़े गहरे बोर्वेल में वो बच्ची गिर गई हाँ बोलिये स्पी धननजे बोल रहा हूं मेडम कतूर विलेज की तरफ जा रहा हूं इंफर्मेशन मिलिए कि चार साल की बच्ची बोर्वेल में गिर गई अपने मेरिकल टीम को इस बारे में जनका लिए दी फायर बिगेट को भी इंफर्म कीजिए वी एओ तैसिलदार और दूसरे ओफिशल्स को भी तूरंत आने को कहिए मैडम आप तैसिलदार गड़ेश पोल रहा है इस वख कहा है आप रास्ते में में कतुर पहुंच रहा हूं रास्ते में जी गाड़ी में पहुंच जाओंगा गाड़ी की आवास तो सुनाइनी दे रही दरसल मैडम सिकनल नहीं था सिंसेली काम किजी प्लीज यहां के विए ओ कौन है और वो का है वह वहीं स्पॉट पर है उने कहिए मुझसे बात करें जी मैडम अब ऐसे ही होगा मैं यह डीम का फोन है धनपाल साब फोन तहसिलदार साब का फोन है अगर फोन उठाया तो बहुत काम दे देंगे अगर मेर वल्हें पूछे तो कहना गाड़ी चला रहा हूं है समझ गए सर नमस्ते सर में उनका असिस्टेंट बोल रहा हूं वह इस समय गाड़ी चला रहे हैं सर तुम लोग इस वड़ा हो सर हम लोग कतूर गाओ जा रहे है दस मिट पे पहुंच जाएंगे सर गाड़ी में वो तो आवाज क्यों नहीं आ रही है गाड़ी अभी सिंग्नल पे खड़ी है सर ठीक है ठीक है कलेक्टर साहिबा उनसे बात करना चाहती है उनसे कहो कि जल्द से जल्द फोन कर ले अभी फोन करवाता हूं सर सुनो क्या बोला उन्होंने सर अरे वो तेहसिरलार बहुत तेज आदमी है सर समझ गया कि हम गाड़ी पर है ही ने अरे खाक तेज आदमी है व्यूजलेस फेलो है सड़क किनारे खड़े होके गपे मार रहा होगा हवा में तीर छोड़ा होगा सर एम्बूलेंस वहाँ पहुच गई न ना एम्बूलेंस आ गाओं में धन्शिका नाम की एक चार साल की बच्ची आज तो बहे को बोर्वेल में गिर गई उस बोर्वेल की कुल गहराई तकरीबन 148 फीट है और धन्शिका उसमें तकरीबन 36 फीट की गहराई पे फसी है आरंभिक पर दाल से पता चला है कि वो खुला बोर्वेल किसी और का नहीं बलकि उसी गाओं के रहने वाले जमीदार बालकृष्ण के खेक में ही स्थित है हलो बोर्वेल दो सार पुराना है पारी नहीं निकला है इसलिए उसे खुला छोड़ दिया गया पता चला ऐसे और भी कई वोर्वेल हैं जेने कभी कवर ही नहीं किया गया हमारी कोशिस यह रहेगी मेडव कि जितनी जल्दी हो सके बच्ची को निकाला चुड़े मीडिया इस ख़वर को ब्रेकिंग न्यूस बना रही है जमीदा से पुछताच की कहीं ग्राय भूडिया है मेड़म कहीं से भी जून निकालो सारे ओपन बोर्वेल प्लोस करवाओ एफ आयर दर्च करो और जो भी अपडेट हो कीप मी इनफर्म्ड ओके अरे जल्दी करो और कितना टाइम लगेगा पूरा रस्ता जाम हो गया है जल्दी करो जल्दी करो ओ देखो पकड़ो उसे जल्दी करों तुम जाएं से जो निकलो यहां से जाओ पिछे अरे सारा लोग चैनल से हमें जाना दीजे आप चैनल से तो मैं क्या करूं आप लोग शांत हो जाएं क्या कर रहें आप लोग अरे तो दूसरा क्लच वायर मिला जल्दी करो इस मेड़ा क्लच प्लेट भी डेमेज हो गया है कोशिश कर रहे हैं इसे ठीक करने में किती दिर लग जाएगी एक जल्से जल्द भेजो ठीक है एक काम करो क्या हम दूसरे रास्ते से गाड़ी ले जा सकते हैं मैड़म कत्व यहां से 20 किलोमेटर दूर है रास्ते में एक टूटा हुआ पूल है जिसकी वज़े से पहुंचने में आदे घंटी से ज्यादा समय लगेगा क्या इतना समय है हमारे पास बच्ची को गिरे एक घंटा हो चुका है मैड़म ज्यादा देर होने से खत्रा हो सकता है पास के होस्पिटल स से कोई मेडिकल टीम पॉच्ची है दो नर्सेस पहुंच चुकी है हॉस्पिटल ने इनफर्म किया है प्लेस पे ऑक्सीजन सेलेंडर नहीं है मतलब बच्ची बिना ऑक्सीजन के बहां पासी है क्या है ये वो ब्रेज अब तक रिपैर क्यों नहीं किया गया मैड़म लोकल इसकी वज़े से नहीं हो पाया और जगे पॉलिटिक्स ऐसे इंसेंसिटिव पॉलिटिशन और ओफ़सर के रहते तीश प्रोग्रेस कैसे करेगा एक काम करो इस गाड़ी को धक्का मार कर खाली जगे पर लगा दो मेरी बच्ची ये भगवान हमारी बच्ची को बचालो कि जोड़ो चलोज़ोब। को कि यहां बैसेपेटे किसका इंतरशार कर रहो खोजने आने वाला है क्यों आएंगे वो लोग लडञकी मिनिश्टर की नहीं है तंचिका को अगर बचाना है तो खुद कुछ करना होगा जाके हंगामा करो सडके रोको ट्रेने रोको बस चलाओ गाड़िया जलाओ फिर देखो कैसे नहीं आते है वो एक भी सरकारी आदमी नहीं पहुचा ए सुनो सुनो क्यों गलत बाते करके लोगों को बढ़का रहे हो फायर बिग्रेट की गाड़ी खराब हो गई है एक भी सरकारी आदमी नहीं पहुचा क्योंकि वो आना ही नहीं चाहते मीडिया वाले कैसे आगे से अरे ये लोग सुधरने वाले नहीं है ऐसे क्यों कहते हो मैं भी तुम में सही एक हूँ थोड़ा धीरज रखो अब गाड़ी खराब हो जागी तो कोई क्या कर सकता है किसी को भी हमारी चिंता नहीं है अरे सुनो भाई चिला क्यों रहे हो बड़े ऑफिसर से ऐसे बात करते हैं ज्यादा परिशान करोगे तो हम काम कैसे करेंगे तुम लोग समस्ते क्यों नहीं आप लोग करते क्या है इतना हंगामा करने के बाद तो आप लोग आए है तिरिवलूर जिले के कतूर गाउं के एक जमीनदार बालन जिनकी जमीन पर बने 140 फिट के बोर्वेल को इसलिए खुला छोड़ दिया गया क्योंकि उसमें पानी नहीं निकला जिसका नतीजा ये हुआ कि एक चार साल की मासूम बच्ची उसमें गिर गई प्रशासन को यहां आने में इतनी देर लग गई इसके लिए आप क्या कहना चाहिए मैंड़ गिरे दो घंटे हो चुके हैं लेकिन ना यहां फायर इंजन पहुंचा ना ही एम्बूलेंस का कोई पता है क्या आप जमीन के मालिक के खिलाफ एक्शन लेंगी इस वक्त हम कोई स्टेट्मेंट नहीं दे सकते हैं इन्हें अपना काम करने दीजे प्लीज मैंडम जबाब नहीं दिया मुझे इस बारे में कुछ नहीं कहना है बच्ची को बचाने के बाद ही स्टेट्मेंट दूंगी प्लीज हमारे सब को प्रेट कीजिए मैडम क्या प्लेट आने वाले अधिकारियों के खिलाब कोई एक्शन लेंगी प्लीज अंडेस्टांट कोई जान बोच कर लेट नहीं आता गाव और शेहर की दूरी होने की वज़े से लेट हो जाता है प्लीज हमें काम करने दीजिए क्या शेहर से दूर रहने वालों के ल में होती है एलेक्शन में जब वोट मांगना होता है तो नेता हेलीकॉटर से भी पहुंचाते हैं तुछ भी दूर पास नहीं होता है यहां लोग अपने मतलब से आते हैं माराब से अधाना हमारी बेटी को पचालो मेडम आप हमारी लिए भागवान प्लीज उठिए चांसार की बच्ची है मेरी थोड़ी हमत रखिए देखिए हम सब लोग यहां सर्फ आपकी बेटी को ही बचाने आये हैं विश्वास रखिए सब ठीक होगा ऑफिसर प्लीज न इस तरफ आई है मेडम इस तरफ क्या वो ठीक है चक कर रहे है मेडम उसकी फिजिकल करनिशन अंदर जहरेली गैस नहीं है बच्ची जिन्दा है गहराई कितनी है लगबग 36 फीट नीचे रेस्क्यू करने में कितना वक्त लगेगा तकरीबन दो से तीन गंटे इतना वक्त क नर्स मास्क पहुचाने के बाद पानी का इंतिजाम करो जल्दी ये क्या है माइक और कैमरा कुए के अंदर ले जा रहे है मेडम कैमरा के हेल्प से स्क्रीन पर लड़की को देख पाएंगे और माइक से उसकी ब्रीधिंग पैटरंस और बॉड़ी मॉवमेंट्स को चेक करे बता नहीं क्या होगा लड़की अब तक जिन्दा होगी कि नहीं बताइए बहुत बद को खुदा छोड़ दिया कमेंगे सुनो उसकी आँखे नजदीक से दिखाओ थोड़ा जूम करो डरी हुई नहीं लग रही है काफी हिम्मती लड़की है आई थिंग शीज ओकी शी नीड़ सपोर्ट अगर कोई उससे बात करना चाहे तो उसकी पापा को बुलवाओ शूर मैं बच्ची के पापा को बुलाओ ए विरेंद्र खड़े हो जाओ इनको हैटफॉन दो बात केजे बच्ची से और जाओ जाओ विरेंद्र भेले रोना बन केजे बच्ची डर जाएगी तोशिक है मेरी बच्ची तोशिक है तोशिक है दंशिका पापा मुझे आशिक निकालोगे दंशिका बहुत जल निखा लेंगे बेटा दंशिका पापा कौन बोल नहीं है उनका नाम क्या है मेरा नाम माधवी है बेटा तंशिका आज ही तुम्हारा बद्दी है ना अज नहीं है कल है तुम्हारे लिए कौन सी चोकलोट लाए माँ मेरे लिए केक लाने वाली है उसमे मेरा नाम ही लिखने वाली है हाँ बेटी हाँ उसके एक पर उमारी मान ने दुमारा नाम लिखवा दिया है पापा मैं हाते उठा पारे हूँ कौन साथ कौन साथ मेरी बच्ची वही जिसे खानों खाते है दंशिका सास लेने में तकलीफ तो नहीं हो रही ना ठीक अतने से बुखा रही है थोड़ी देर में सब ठीक हो जाएगा करमी से पसीना आ रहा होगा ना बोलो नीचे बहुत करमी है क्या मुझे सुरू आरे वही कर ले बेटा अगर कपडे में ससु करने तो माठाटे नी ने ने मैं ने ने नाटूगी कैसे कपड़े पहन रखे उसने क्यों दरसल मेडम हम उसे खीचने वाले हैं अगर कपड़े मजबूत होंगे तो हुक फसा कर खीच लेंगे समद कीचिए अप परिशार मत हुई है हम लोग है ना बढ़ गे तो वह तुम्हारा नीचे गिर जाएगी रस्ती पर बटरफ्लाइ नाट लगा कर उसके हाथ में फसाएंगे तो हैंड लॉक हो जाएगा हाथ लॉक होने के बाद बच्ची को उपर खीच लेंगे हाँ पर शोल्डर डिसलोकेट नहीं हो जाएगा चांसेस तो है मेडम और कोई उप्शन हमारे पास दूसरा उप्शन है लेकिन थोड़ा रिस्की है हम खीचने के लिए पहले वायर्स का इस्तेमाल करते थे लेकिन वायर्स से बॉड़ी और इसकिन बुरी तरह छिल जाती थी डक्टर और कोई तरीका नहीं है मेडम कैसी भी बच्ची की जान बचानी है वी विल टेक केर मैम आई यू शूर मैम ओके प्लीस स्टार्ट दे प्रसीज़ास मैम रेस्क्यू टीम ने कैमरा और माई की मदद से बच्ची से बारचीत की और उसके सुरक्षित होने की पुष्टी की है प्रशासन उसे बचाने के लिए लगातार प्रयासरत है लेटेस इंफर्मिशन के हिसाब से रेस्क्यू टीम रस्सी पे बटरफ्लाइ नौट से लड़की का हाथ लॉक करके उसे बाहर खीचने की कोशिश करने वाली है एए, क्या मदाख है ये गरीब के साथ इतने सालों बाद भी हमारे लिए एक मशीन तक नहीं बनाई गई गरीब को बचाने के लिए सिर्फ एक रस्सी बचिये क्या थोड़ा आराम से खीचना वरना सरकार को लाखों करोणों का नुकसान हो जाएगा रस्सी डालने थी तो एक ही इंसान काफी था न यहां पर कलेक्टर एक एसपी और डॉक्टर की पोच क्यों खड़ी कर दी रस्सी की क्या हमारे पास कमी है हम खुदी नहीं खीच सकते थे डालके करीबों के बचाने के लिए एक मशीन तक नहीं बनाई सब को शामीरों के लिए है अलो वाइन टू त्री फॉर तूटा पूटा जोफडा वारा गरीब का जोफडा चला के नेता अपनी रोटी असे के आज फिर से एक चार साल की बच्ची बोरवेल में गिरी क्या प्रशासन लड़की को बचा पाएगी या फिर पिछले केसिस की तरह वो मौत की भेट चड़ेगी आज का सवाल यही है 100 करूर से जादा आबदी वाले देश में जहां शहर और गाउं दोनों है लेकिन हमारे प्रशासन और आम लोगों का रवईया शहर के निवासियों के लिए अलग होता है और गाउं में रहने वालों के लिए अलग होता है ऐसा क्यों? वो क्या है कि इंडिया में ऐसी लापरवाही के प्रती गॉर्मेंट और लौ बहुत लिनियन्ट है इसलिए यह सिविल केस बन के रह जाता है अगर यही हादसा फॉरेन में हुआ होता तो यह क्रिमनल केस बन जाता तो आप हमें बताइए कि आज जो लड़की बोर्वेल के कवर्ड ना होने के कारण उसमें गिरी उसके पीछे खुद वो लड़की या फिर कोई और जमेदार है देखिए एक चार साल की लड़की जान बुच के जान जोखिम में ढाल के बोर्वेल में तो नहीं कूदी होगी ना बोर्वेल को खुला छोड़ने के लिए उसे चेक करने वाली सरकारी एजनसी सबसे जादा जिमेदार है और अफकोस उस बोर्वेल का ओनर भी देखिए ये पहला ऐसा केस नहीं है बिलकुल नहीं है इससे पहले भी ऐसा कई बार हो चुका है इससे पहले हजारों बच्चे ऐसे ही बोर्वेल में गिरके मौप के मुह में सोचुके हैं ये तो आप जानते ही हैं आज अगर ये इस तरह का पहला केस होता तो कह सकते थे कि महज़ एक एक्सिडेंट है लेकिन ऐसा नहीं है बहुत स्लोली बहुत स्लोली आराम से आराम से रसी को नीचे लिते जाओ रसी को नीचे लिते जाओ बहुत स्लोली बहुत स्लोली आराम से पाई तरफ रको रसी आराम से दन्शिका अपने हाथों को रसी में डाल दो बच्ची रसी में पूरा हाथ नहीं डाल रही है हम और वक्त बर्बाद नहीं कर सकते लूप को टाइट करो जल्दी करो रक्षा करो गणवान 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 आराम से, बच्ची उपर आ रही हैं पहुत आराम से, सेंटर में रखो रखो, अधम community का ए साइड़ से बचाऊ अधम करतो हैं बास आ प्खिसते रों खिसते रों कानसे आराम से बहुत आइस्ता एक तम आराम से जल्दबाजी मत करपकर नकिषनु है महात बहुत देर दो रहा है, मा देनशीका.. देखो रसी पक्रिरेहना.. छोड़नासा..? तेको बच्ची डरी हुई है.. ज्यादा तेज मनहीं कीचना समझ गहे है..? बहुत आराम से खीचों उसे.. teasing.. माइ.. पहुत देर दोरा पहुतॅ… मेरा जूट… चुट रहा है.. माँ, दंशिका, दंशिका, बेटी, दंशिका, माँ, जा कर देखो चल्दी, क्या स्थिती है, चल्दी जाओ. समित्रा, सुमित्रा, समित्रा! अड़ी, अड़ी, पीचे, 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 अड़ी, आड़ी, जाना पीचे! देखे, देखे, आप लोग शान्थ हो जाएए, हम किसी भी तेरे बच्ची को बचाएंगे. कर दो कि अपने ने कर आओ किसी भी तरीकिसे उसे अमिलेस सक पहुचाओ एए वह यागी नहीं आगा समित्रा देखो इसे का हो गया देखो यह चल्दी देखो कि अपने केबल की लेंद्ध बढ़ा दो इतने लिंद्ध वाले केबल से काम नहीं चलेगा एक और केबल चोड़ कर उसकी लिंद्ध जटी से बढ़ाओ और कितनी देर लगेगी बस दो मिनट में हो जाएगा मैडम प्लीज चल्दी कीजिए चल्दी ओ, चल्दी ओ मेरे साथ, आजो बोरवेल में भसी धन्शिका को बचाने की कोशिश में एक और रुकावट आ गई फायर मैन लड़की को एक रस्टी से उपर खीशने की कोशिश कर रहे थे पर हाथ से रस्टी चूट जाने के कारण वो फिर से नीचे गिर गई उत है रुख जाओ बाल क्रिष्णा लड़की की सांस की आवाजे आ रही है कितनी गहराई में होगी ये लगबग 36 फीट डाक्टर उसे सांस लेने में तकलीफ हो रही देखकी जी क्या हुआ मैडम गहराई में ऑक्सिजन की कमी हो रही है इसलिए बच्ची बार-बार लंबी सांसे ले रही है हमने ऑक्सिजन की सप्लाई बढ़ा दी है मेडम ब्रेधिंग नॉर्मल हो जाएगी कोई इंप्रूव्मेंट क्यों नहीं है डाक्टर वो अभी भी ब्रेथलिस लग रही है ऑक्सिजन का लेवल बैलेंस रखो ओके सर लेवल धीरे धीरे बढ़ाओ इस समय लेवल क्या है फोर फोर लेवल है सर फोर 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 लेवल फोर से थोड़ा सा ज़ादा बढ़ाओ बढ़ाता हूं सर डॉक्टर अभी भी कंडिशन में ऐसी है कोई सिलूशन ढूढ़िये दू सम्थिंग क्विक हॉस्पिटल फोर लगाओ तंशिका क्या तु मेरी आवास सुन सकती हो सर हमने 36 लेवल पे ऑक्सिजन दिया था तब तक तु बच्ची नौवन थी अभी हमने ऑक्सिजन का लेवल बढ़ा दिया है बच्छी सफोकेटिंग क्या हम ऑक्सिजन का लेवल और बढ़ा दें सर थोड़ा और जूम करो और थोड़ा और मेडम ये समुद्र के पास की जिगए है नीचे एक्सेस मीठेन गैस होगी इसलिए ऑक्सिजन इंफेक्टिव हो सकता है मैंने अपने सीनियर से बात की है मेडम मुझे कोई एक्स्पिनेशिन नहीं चाहिए अज़ डॉक्टर अब क्या कर सकते है मुझे सिर्फ इतना बताईए कि उसकी ब्रीधिंग नॉर्मल करने में आप हेल्प कर सकते हैं या नहीं डॉक्टर इस वाद क्या कर सकते हैं हम मुझे एक और बात बताईए ऐसा ही सफोकेट कर दी रही तो कब तक सर्वाइव कर पाएगी वो मुझे कहते हुए अफसोस हो रहा है मैंडम लेकिन कंडिशन बहुत सीरियस है ज्यादा से ज्यादा आधा गंटा स्वारी इस वक्त हम इतना ही कर सकते हैं कि ऑक्सिजन का लेवल बढ़ा दे हमारे पास और कोई रास्ता नहीं है मैं अले शांत रहो शांत रहो सब लोग कोशिश कर रहे हैं न सब ठीक पेचे करो ये सब डिस्टरप कर रहे हैं क्या कर रहे हो तुम लोग कर दोат nut ना सेयर श्रमस करिसे कि रधर आसे में चाएंगें जाएंगे वार झालेकर, जाएब verw कर दो जो । का लगा शाना का दोप मेल जाए खाइश्स क्या हुआ समित्रा को पेशिक को बज़ए है आप बच्फी को बचाने हैं जा सकते आप चाहिए आप कि अ कोई जाओ वहाँ उने वापस बुलाओ यस मेडम वीरेंद्र वापस मतादा वीरेंद्र वापस मतादा इन लोगों के पास रस्सी के सिवा और कुछ नहीं है अब तुम्हारी बेटी को कोई नहीं मचा सकता अगर वो मर जाए तो समझ लेना कि डेंगु या टीवी से उसकी पौध हो गई है कम से कब अपनी पत्नी को तो बचा लो अगर तुम्हारी पत्नी यहा रही तो बेटी की आलत देखके वो भी बर जाएगी भाग जाओ विरेंद्र अगर मपिज़ पिए रहेंगी जाएगी वो देखको पने ने फिरेंगी अधियों जाओ जाओ आप देखको आपको अधियों कि अराम से अराम से अराम से लिटाओं ठीक है समाल के पीज़ाटी आप लोग विरेंद्र क्यों सबकी मुश्किलें बढ़ा रहे हो समहालो खुद को तुम्हारी फैमली को इस वक्त तुम्हारी ज़रूरत है विरेंद्र मैडम अपनी तरब से पूरी कोशिश कर रही है देख रहे हो न ऐसे निराश होने से क्या होगा बाहर टीवी चैनल वाले खड़े है सब के सामने तमाशा मत बनाओ बात को समझने की कोशिश करो विरेंद्र रहे हैं तुमने कुछ खाया बच्चे के लिए कुछ खाना लेकर आओ Sir अलोन रहे, बताता, और शॉन रहे अलोक रुकिए उपिजती चाहिए जैकाः जैकाः तुम लोग कहा जा रहे हो, वो तो मेज़ीय वाले है थीमोग फ्नलचिह तेम लोग इही है जा पचिजस़ नहीं जाने दूगहे हजह सापन्स Совं चाहिए लुट जाए है को यहां हम प्पप्लिक नहीं है माडम हम बता सकते हैं प्रेस को नहीं बताया जा रहा है कि यह कंडिशन क्या है मैडम रही है को है कि लड़की सुरक्षित है नहीं बताई है से मेंटेनेंस को लेके, गवर्मेन ने कई स्ट्रिक रूल्स बनाए हैं, पंपोई उने फॉलो नहीं करता है, आई दिन बच्चे बोर्वेल में गिर रहे हैं, आप इसके बारे में क्या कहेंगी? आज की तारीक में सेकड़ो बोर्वेल्स खुले पड़े हैं, उसके लिए अपने अब तक क्या एक्शन लिया है मेडम, आप बताती क्यों नहीं, आप चुप क्यों है मेडम? मेडम, आप यहां की कलक्टर है, क्या आप इस केस को सिरेसली लेंगी, या बाकी प्रॉब्लेम्स की तरह इसे भी इग्नोर कर देंगी? इतने सालों से बोर्विल में फसे लोगों को निकालने के लिए प्रॉपर इक्विमेंट्स भी अविलेवल नहीं करवा पाए, ऐसा कब तक चलेगा? हम क्यों कुछ नहीं कर पा रहें मेडम? सिर्फ एक रस्ती लटका के लड़की को कैसे बजाएंगे? हमें सच-सच बताईए मेडम, बच्ची जिन्दा है या मर चुकी है? आप लोग प्लीज अपने माइक और कैमराज बंद कर दें, क्योंकि मैं इंटिव्यू नहीं दे रही हूँ और नहीं कोई स्पीश दे रही हूँ. इस वक्त जो भी कहूँगी, आपके लिए वो महज एक निउस ही होगी. आपके सवाल सुनके और आपका गुसा देखकर पता चलता है कि आप जमीदार को अरेस्ट करवाना चाहते हैं. और उस बच्ची को सेफ देखना चाहते हैं. आप मेंसे किसने पूछा कि मैं जमीदार आज की ये घटना देश का आम आदमी ही नहीं, बलकि इस देश के सभी MPs, हर Minister और शायद President भी TV पर ये देख रहे होंगे. उस बोर्वेल में अमीर आदमी की बेटी होती, तो अब तक शायद सबकी स्टेटमेंट्स आ चुके होते. पर चूंकी लड़की poor family से बिलॉंग करत आती है, तो कोई इंटरेस्ट नहीं लेता. किसी बड़े शहर में अगर किसी लड़की के साथ रेप हो जाता है, तो उसे नैशनल इशू बना दिया चाता है. पर छोटे कजबों में छेर छाड़ हो, रेप हो या फिर लड़की के साथ तो उसे इग्नोर कर दिया जाता है. आज क्राइम से ज़ाधा इंपोर्टेंट क्राइम की लोकेशन या विक्टिम का सोशल स्टेटस है. जबीदार को अरेस्ट करो! मंत्री जी हाई हाई मंत्री जी हाई करें लोकेशन पर पहुंच गया हूँ रखता हूँ नमस्ते मैठम मझे तो लगा आप ओफिस से ऑपरेशन हैंडल कर लेंगी पर आप तो यहाँ लोकेशन पे हैं मैठम मैंने सब को इनफार्म कर दिया था मुझे तो ये बताया क्या कि लड़की का पिता आपकी पार्टी का वोकर है सर अब बोलो वह औरत पागल है क्या हां मुझे तेवर दिखाएगी वह किसी आम सरकारी कर्मचारी की तरह नहीं है स्टेट फारवर्ड है उससे काओ मुझे बात करें अचा ठीक है मैडम मंत्री जी लाइन पर है सर सनो जी बताइए सर तुम्हें इस मामले में दखल देने की जरुवत नहीं है और नाहीं जमीदार को अरेस्ट करने की सर हलो हलो मैं कुछ बोल पाती है उससे पहले उन्होंने फोन काट दिया जाकर अप्रेमिनिस्टर से कह दो कि आज शाम तक मैं उन्हें अरेस्ट करवा कर रहा हूंगी एक हमेले और जमीनदार को अरेस्ट करने का चैलेंज कर रही हो जो टाइम पबलिक को कंसोल करने में वेस्ट किया उससे बेटर होता तुम MLA और मिनिस्टर को कन्विन्स करती मिनिस्टर्स को सर्वे करना तुम्हारी ड्यूटी है और चलंता के हितों की रक्षा करना उनके चुने हुए MLA और मिनिस्टर्स की ड्यूटी है, पर इन नेता उन्हें दिमोक्रासी का मज़ाग बना रखा है. नेता कितना भी गलत करे या जूट बोले, पबलिक उन्हीं की पूजा करती है, और उनकी भलाई की सोचने वाले तुम जैसे ऑफिसर्स के लिए, उनके मन में कोई इज़त नहीं होती. लेकिन उन्हें नजर अंदास तो नहीं किया जा सकता. एक पॉलिस ऑफिसर से ऐसे बात की, जैसे कोई रिवोशनली लीडर माइक पर पॉलिस को तीखे सवाल करता है, सुनना चाहती हो. लिसन टू दिस. वो पबलिक है, अनॉगनाइस्ट है, तो क्या पॉलिस भी उनकी इतरह बिहेव करेगी? मैडम, आपने जिन गाओंवालों को पानी देने की बात की थी, वहां के लोगों को पानी मिल गया है, वो आपको धन्यवाद कहना चाहते हैं. मैडम, आपने अपना वादा पूरा किया, हम आपके बहुत अभारी हैं, भगवान आपको लंबी उमर दे, हम आपका हैसान कभी नहीं भूलेंगे, हम हमेशा खुश रहें. अगर बच्ची सिंदार नहीं बच्ची न, तो तुम सबको इसी समीन में गार दूँगा, सब्चेर. बेकार की बाते मत करो, हमें अपना काम करने दो. ए, तु मुझे उंगली दिखा रहा है, मुझे, चांता नहीं है तु मुझे, एक-एक को देख लूँगा, जाओ वाले अपनी होगा, जागे न, तु प्रेदी बचेगा. ये सब जादे योज दिखा रहे हैं, इन्हें यहां से भागाना ही पड़ेगा. ये ऐसे नहीं भागेंगे सर, कोई वज़ा पैदा करनी होगी, ताकि हम लोग इन लोगों को बल पुर्वक यहां से हटा सके सर. ये सब क्या हो रहा है? मेडम, गाउवाले पत्थर मार रहे हैं पर. मेडम, मेडम, आप मच जाएए, मैं धनपाल को भेजता हूँ, वो उन्हें समझा देगा. इतना वक्त नहीं है मारे पास, मैं चाकर बात करती हूँ. मेडम, वो इस लैक नहीं कि आप उन्से बात करें, उन्हें इजज़त से पेश आना नहीं होता. आखर क्यों इज़त करें वो हमारी, तुम चाहते हो कि वो हमसे डर कर रहे, तुम्हारे किसी सीनियर ने դुम्हारी इज़त की है कभी, उनके सामने कभी देवद दिखाये है, किसी से इज़त लेने के लिए, पहले इज़त देनी होती है. कौन है वहां? टरने की जरदत नहीं है, प्लीज बाहर आजाएए, मैं आपसे ही बात करने आई हूँ हाँ, हाँ, कलेक्टर मेडम है, नमस्ते मेडम पुलीस ने आपके ओपर पत्थर क्यों फेका पुलीस ने जमीदार और ML के कहने पर सब कुछ किया, ऐसा कब तक चलता रहेगा जस पुलीस अधिकारी के कहने पर ये सब कुछ हुआ है, उस पर सक्त कारवाई करूंगी पर आपको भी शांती बनाए रखनी होगी क्या आप जमीदार को गिरफतार करवाएंगी वो जमीदार तो अरेस्ट होगा ही, आप लोग सहयोग करेंगे तो वो MLB किरफतार होगा यहां पर तो आप इतने बड़े-बड़े दावे कर रहे हैं, उनकी पहुच बहुत उपर पर गया, आप नहीं पहुच पाएंगी एक गाय गिर गई, उसकी टांग तूट गई, दैया नाम की चीज नहीं है किसी के अंदर, एक रस्टी लेके आ गए, आप भी बताएंगे, सिर्फ एक रस्टी से उसे बचाये जा सकता है क्या आपके कहने का मतलब है कि आप लड़की को बचाएंगी, और जमीदार को अरेस्ट करेंगी, हमें मालूम है, आप जूटी तसल्ली दे रही हैं, किरपा करके हमें, हमारी हालत पर हमें छोड़ दीजे मैडम मैडम पानी मैडम, पानी नारियल पानी जितना मीठा था न मैडम, किसी भी तरह उस बच्ची को बचा लीजिए, अगवान ने आपको हमारे लिए भेजा है, उमर भर आपकी फूजा करेंगे तुम उसे नहीं बचा बाओगी, ये जानते हुए भी तुम लगातार कोशिश करती रही, इससे पबलिक को एक जूटी उम्बीद मिली, तुम अगर चाहती तो उन्हें लाठी चार से भगा सकती थी, उन्हें खुश करने के लिए टाइम वेस क्यों किया बच्ची को बचाने के लिए कोई और आप्शन बचा है, मुझे क्लिरली बताओ, एक रास्ता है मेडम, एक ऑफिसर है जिसने एक रॉबर्ट बनाया है ऐसी स्थेति के लिए, ये बात मुझे पहले क्यों नहीं बताई, बहुत कोशिशों के बाद कर उसका नंबर तो मिला, मेडम, आप अगर कहें तो एड्रेस पर ट्रेस करें, उससे मिलने की कोशिश करो, देखे मेडम, इस्ट में एक गाउं है जहां का वो रहने वाला है, हमने अल्रेडी विये ओ को उसके खर भेज़ दिया है, उसे धून कर तुरंत यहां ले आओ, मुझे वो किसी भी हल में च एक बच्ची है जो बोर्वल में भज गई है, हमने सारी कोशिश कर ली पर हम कुछ नहीं कर पा रहे हैं, अब आप क्या कर सकते हैं वो बताइए, बच्ची अब तक जिन्दा है, चितनी जल्दी हो सके उसे बाहर निकालने की कोशिश कीजिए, क्या आपके पास कोई इसके बचाए, बोर्वल के पैरलल, 40-foot गड़ा खो देंगे, और सुरंग बनाकर उसे बोर्वल से कनेक्ट करेंगे, मेरे रेस्क्यू टीम का एक मेंबर उस टैनल मिल जाके, लड़की को हमारे बनाए गड़े तक ले आएगा, मेरे ख्याल से उसके बाद कोई दिक्कत नही वहाँ होनी चाहिए, मेरे बनाए प्कुरिछ नहीं होनी चाहिए, एक अफे वहले फैक कर दो कर दोergस आ जाल को अन neue कर दो कर दो प्रोट कर दो हुआ। झाल झाल कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो अब अलिए सक्षांगी मौहीं और लुष कर दो सिर्फाया हुआ है दो कर दिए कर दो रुका रुकाब, रुकाब समीर में रखाएकर, रुकायो तौकाब ये रुकाम आज़सेज़ स favoris मिर्य ब προड़ चार भाट्र चार भाल चार मिर्लच बborg मिर्य बिश्ट कि प्राट काल 12. वोड्यादे! वीबची! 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 मैं रहें go лучше ? चलकुर बेस्ट बाइ पर दर करस्तों आपकेस् सब्सक्राइब तेरते लिजा कर दोगा अबिछ वित अे जड़ धक्मून सुhmm मैं क्ल थाइ। करन ही पrando प्रातर चौर्ल युद वर तोग तीजा है बाइन प्रेंगेश Dabei message the better it will be for all of us but we are in the middle of the process how can we lose it ma'am there is no time to panic we have to stop the process immediately we are just waiting for your permission what about the child ma'am there is no choice for just one life we can lose many other lives no I can't for safety you can send the other workers out but I will not stop this child rescue operation ma'am I was just addressing the problems please don't misunderstand me okay do whatever you have to do but we cannot stop this this has to continue sure ma'am you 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 हम इसके आगे कुछ नहीं कर पाएंगे अगर हम कुछ कर सकते तो इस तरह से हाथ पर हाथ रखकर खड़े नहीं रहते अगर ये बच्ची बोर्विल के बजाए कहीं किसी और जगे पर फंसी होती तो हम अपनी जान पर भी खेल कर उसे बचा लेते मेडम आखिर सरकार हमें अपनी ट्यूटी पूरी करने के लिए ही तो तंखा दे दिये मेरे पास एक आइडिया है क्यों ना किसी बच्चे को रसी से बांद कर अंदर भीजा जाए और दंशिका को बाहर किछ लिया जाए मशीन में जान नहीं होती बच्चे में होती है मैं आपकी बात समझ रही हूँ लेकिन प्रिकॉशन लेकर प्लान आउप करके सेफटी रखते हुए हम ट्राय तो कर सकते हैं बात तो सही है लेकिन भेज़ेंगे किसको अल्रेडी सोच चुकी हूँ अगर हम प्रिकॉशन लेकर आगे बढ़ें तो दोनों बच्चे सुरक्षित रहेंगे हमें हमीशा पॉजिटिव सोचना चाहिए बोर्वेल में फसी बच्ची की लाइफ अल्रेडी खत्रे में थी और गाओं के लोग प्रशाशन के प्रती वैसे ही काफी गुस्ते में थे और ऐसी सिचुएशन में तुम्हें एक और बच्चे की जान रिस्क में डालने की सोच रही थी इसलिए MLA ने तुम्हें अपना डिसिजन चेंज करने के लिए कहा लेकिन तुमने उनकी बात को नजर अंदास करता जमीनदार ने बताया कि बहुत ही जल्द दंशिका को बचाने की कोशिश फिर से शुरू कर दी जाएगी हाला कि इस पश नहीं हो पाया है कि वो इस मुहीम को कैसे आगे बढ़ाने वाले हैं लेकिन इस पीच जहां पर ये हादसा हुआ है वहां स्थितियां बहुत ही भयावय बनी हुई है बच्ची की जान लगातार खत्रे में हैं फिलहाल उस जमीन के मालिक जमीनदार बालकृष्ण को अरेस्ट कर लिया गया है है चल बाहर निकल कोई नहीं चाहिए इधर चल निकल यहां से तेरे को अलग से कहना पड़ेगा क्या तू भी निकल यहां काम कर रहा हूं सै बहुत हो गया तेरा काम क्यों मैडम जी किसी की जान बचा के रातो रात लीडर बनने का सपना देख रही हो कितना तमाशा आखिर किस लिए लड़की बोरविल में गिर के मरती है तो क्या कहेंगे उसकी मौत हो गई पर अगर कोई दूसरा मरा तो वो हत्या होगी कल सुबह हर निउस चैनल पर यही ब्रेकिंग निउस होगी यह मेरा एरिया है पालिया मेंट में जब इस पर सवाल उठेगा मैं जवाब दे पाऊंगा वो रिपोर्टर जो कैमरा लेकर खड़े है न वो तुम्हें नहीं बलकि सब के सब मुझे कटगरे में खड़ा कर देंगे यह डॉक्टर इदर आओ इदर आओ तुम्हारे हिसाब से और कितनी देर जिन्दा रहेगी देखो मुझे गलत मत समझो तुमने पहले भी ऐसी मौते देखी होंगी सर ऐसे कंडिशन में काफी देर पहले डेथ हो सकती थी लेकिन अजीब बात है कि उसकी सांसे आभी भी चल रहे है अरे और कितनी देर तक चलती रहेगी आखिर मरना तो है ही ना कलेक्टर मेडम ऐसे देख रहे है जैसे मैं मारने वाला हूँ है तुम सुनो इधर आओ उसे बचाने का और कोई तरीका बाकी है क्या सर्फ एक ही तरीका है वो क्या है उसके जिन्दा रहने तक कोशिश करती रहोंगी अब बताये क्या करों एक ननी सी जान को मरता देखों आपकी तरह अपनी आखे पहर लूँ उसके मरने के बाद चैन से सो पाएंगे आप लोग इस उमीद में हैं कि मैं उस लड़की को बचा लूँगी किसी की उमीद को सिंदा रखना गुना है क्या कोई मेरे बार में अच्छा सोचे या पुरा अपनी कोशिश के प्रती इमानदार रहोंगी किसी भी यह तक बचाने की कोशिश करूँगी तुम्हें करने दूँगा तब न यह मेरी अपनी समस्या है लड़की मरी तो मैं जवाब दूँगा हमारी सरकार उसे मुआबजा देगी मेरी पाटी उसे पैसे देगी मैं पैसे दूँगा पैसो से उसके आसू पूछेंगी ए घरीब को और चाहिए क्या पैसो से बड़ा क कोई मरहम नहीं मेरी बात सुनो और उसे समझो दुनिया को दिखाने के लिए उसे बचाने की आक्टिंग करते रहो और स्पीटर ले जाने के बाद उसे मरा हुआ घोशित कर देंगे बात समझ गये ना है भूपती आज रात को पासला कैश रेड़ी रखो उसके मरने के वज कि अब देश को सर्otle लोग चलाते हैं यहां के निता और यह अधिकारी चंता हमारे पास आती है अपनी समस्या का हल पाने के लिए लेकिन अपने वोट इन्हें डेकर सारे पावर इन्हें देती है ये सिर्फेस बच्ची का मसला नहीं है, बलकि इन्हें वोट देने वाले लोगों के विश्वास का है जब ये नीता इन भोले भाले लोगों को गीरी हुई द्रिश्टी से देखते हैं, बहुत दुख होता है इस वक्त हमारे सामने इस देश के दो अलग-अलग चहरे हैं एक है रॉकेट इंडिया और दूसरा बोर्वल इंडिया रॉकेट इंडिया प्रगती का प्रतीक है और बोर्वल इंडिया प्रती निधित्व करता है गरीब भारत है तो हमें बताईए दोनों में से भारत का सही चहरा कौन सा है सबसे पहले ये किलियर करना होगा कि रॉकेट को लॉंच करने के पीछे आखिर मकसद क्या है तब ही उसके सार्थक्ता समझ में आएगी मिशन है लैंड में पोटेंशिल माइन्स का पता लगाना और आपका मतलब यहां मिनरल्स की खोज करना तो है ही उसके अलावा मेटल्स के पोटेंशिल माइन्स लोकेट करना दूसरे डेबलप्ट कंट्रीज की तरह इंडिया ने अपने मिनरल्स रिसोर्स को फुली एक्स्प्लोर नहीं कर पाई है पानी की रिसोर्स को भी ठीक से उटलाईजेशन नहीं हुआ है रॉकेट हमारे लिए साइन्टिफिक सक्सेस है इस सक्सेस को सच्चे माइने में आवाम की जीत बनाना गौर्मिन का काम है हमारे देश के स्पेसिफिक एरिया में ये काम ये काम डेवलप्मेंट की एक तस्वीर हमारे सामने रखती है लेकिन दूसरी और भारत का एक बहुत बड़ा हिस्सा ना कि सिर्फ हमारी सरकार बलकि भारत के डेवलप्ट हिस्से में रहने वाले लोग भी इन सब चीजों पर ध्यान नहीं देते और सब के सब इन्हें इग्णोर कर देते हैं पापा क्या मुझे नहीं बचाएंगे लुझे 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 लु विजु के नहीं नहीं ओने पर चेक करो तंशिका, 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 What's wrong, check immediately की लच चिले गैए दो तज्शिक जो नौप नंड़ अबिल चितनगी अज्सिया नज्छ ररीके पैंगी दो तोली दे एपनी लिया सुनदी काश्यू आपू मादम तर प्रोल्मम्हू देया मुझा देरयास अप्रोल्म्हू शंट्प्रक्राइबर जाए मादम इस धक्राइब दॉच्छिका प्रोल्म्हाइब दॉच्छिका ऐसूंत। मुझा भया ऑट खूपौल्हे और है तूम्हारी बेटीको पूछी नही हो रहाऊ.. तुम्हारी बेटी को कुछ नहीं होगा Water, water, जल्दी से पानी लिया लड़की के ओपर थोड़ा पानी डालो, जल्दी तुम्हारी बेटी को कुछ नहीं होगा थोड़ी हिम्मत रखो, हिम्मत रखो, कुछ नहीं होगा बर गई मेरी बच्ची दन्श का मर गई मैडम क्या संचे के लड़की मर्चुकी है बताए मैडम विरेंद्र बढ़े बच्ची मेरे बच्ची मुझे बच्ची को बाजाना है मेरे बत्ची मेरे बत्ची मेरे बत्ची मेरेधवगरब शरत के लगा ऍरेंदर पिरेंदर प्लीस अदर मत्चाँ के अच्छ अधर समेचिको पुषिश करो तो से कुछ नहीं हो गार्यकीन मानो हम उसे बचा लेगे अब तुम ऐसा करोगे तो तुम्हारी वेटी घब रा जाएगी तुम्हें बताब जाओगे तो कैसे चलेगा मेरम बोलड की सिंदा है हमें उसकी आवाज सुनी तर्ची का सिंदा है माम उसकी सांसे चल रही है प्रेन को नहीं चलाओ, मुझे उपर से देखना है जल्दी करो उपर लेजाओ जल्दी, जल्दी करो जल्दी करो मेडम, दंशी का जिदा है आप चाहें तो आके देख लिएजे, जल्दी आये मेडम इसकी माब आपको बताओ, जल्दी जा कर बताओ, सब को नीचे से अठा दो मेरी बच्ची, मेरी बच्ची सब लोग क्यों पहुँ पहुँ बच्ची जिन्दा है सब लोग बहार आओ, और खुदी देख लो हमारी बेटी जिन्दा है , सुमीत्रा हमारी बेटी जिन्दा है सुमीत्रा थुमारी बच्ची दर्शी का सिंदा है, विरेप ? दैयारे मेडम उसका जाना सेफ नहीं होगा, उन्हें वहाँ जाने से रोकिए प्लीज कुछ कीजिए बोरवल को खुला रखने वाला वो जम्मीदार था क्या हम लोग उसे रोक पाए तो फिर इनसे क्या उमीद रखते हैं आप हम अपनी बच्ची को बचा के रहेंगे सारी बात इन्हें ही क्यों समझानी पड़ती है क्या उसे कुछ कहने की हिम्मत थी आपकी कोई भी साथ नहीं दे रहा अके लिए क्या क्या करू मैं अगर आज उस लड़की को नहीं बचा पाए तो उम्र भर अपना मूदी खाने के लायक नहीं रहेंगे प्लीज मेडम ऐसा मत कहिए मेडम कम से कब आप तो ऐसी बात मत कीजिए अपनी जान की परवा नहीं है मुझे लेकिन अपने बच्चों के बिना एक पल भी नहीं जीपाऊंगा मेडम ए मायूस क्यों होता है हम लोग है न है न हम लोग तुम लोग मेडम को नहीं देख रहे उन्होंने हिम्मत हारी है क्या तंशिका को भी यकीन है कि हम उसे बचा लेंगे तो तू क्यों मायूस होता है अरे कोई इतनी जल्दी हिम्मत हारता है क्या कोई हमारी मदद करे न करे लेकिन हम अपनी बच्ची को जरूर बचा लेंगे चलो सब लोग मेरे साँ चलो हम उसे दिकालेंगे अपने ही दम पर आज के बाद किसी विनिस्टर को यहाने यहाने देंगे असली गुनेगार तुम ही हो इस देश को चलाने वाले तुम ही हो इन सब के जिम्मेदार तुम ही लोग हो चुप रहो तुम जिन्देगी जहनुम्बा ना रखी है हमारी, चलो, चाहे कुछ भी हो जाए तुम जानती हो कि तुम्हारा फैसला कितना गलत था, तुमने दो बच्चों की जान खत्रे में डाली, उसके लिए सिफ तुम जिम्मेदार हो, do you understand this, पता है तुमने क्या किया, you are anti-government इसन सकतरे मते हैं, पго individually सकतरे टुमने मते हैं ऐसे लिए खाउनिप एनीं स्दॉणार हो कि तुमने क्या जानती हो, क्कि बच्छ में टारी जाए इसन का स झाल झाल लुआ कर से दीकर देख City आपिए गारक्षा कर ताम एफ फ़े आ भर्वारों परस्टी ठीक देख में हन्सथुड़ा जाए वाद बच्ची बच्ची का बच्चाले नहीं करें कहां पापा बोट दो अगर पापा साथ आड़ ना पापा बोच भॉपर कीज़ अपा अपा पापा बोट दोग अगरे बोच युपर कीज लो बोच भॉपर कीज लो जँग रे पापा जल्दी करो पापा जल्दी उबर पापा मेरा मेटा उसका कुछ नहीं होगा ना खीचो जल्दी जल्दी खीचो मेरे मेटे करो कुछ नहीं होना चाहिए और क्या करती ना हमारे पास एक्विप्मेंट्स थे और नाहीं कोई आप्शिन अवेलिबल था सा ऐसे हालात में एक आफिसर के रजरिये से नहीं देख सकती थी एक आम नागरी की तरह है उस वक्त मुझे जो सही लगा मैंने वही किया सा जिस लड़के को हमने नीचे भेजा वो बहुत अच्छा स्विमर है और अपनी सांस को लंबे समय तक कंट्रोल कर सकता ऐसा यही सोचकर हम सबने यह स्टेप लिया लो अंचनननननन एक और नलाँ भर। मैंन भर। मैंननननन इ únपर। मैंननन मैंनननन गर। मैंनननननननन छोई थैष जड़न से अंदे कि वत हा ह। पहली कि यलुँछ बार इनननन था कि, अंदे अंदे कि भनी लाव Alrighty और। मेडम लड़के की पल्स रेट स्लो है मुझे डर है कि एमेले की बात कहीं सच ना हो जाए लड़का पहले से ही कमजोर है शरीर और दिल दोनों से कहीं ये गलत फैसला तो नहीं था अपने मरते हुए बच्चे को देख कर क्या उसके माबाब सिंदा रह पाएंगे तुम इन लोगों को हारते हुए देख रहे हो पर मैं इन्हें इन मुश्किल हालातों से बहादूरी से लड़ते हुए देख पा रही हूँ आज इनकी ही जीत होगी इनके अंदर मैं होसला देख रही हूँ अगर आपमें दिल है तो इनकी मदद कीजिए लेकिन एक डॉक्टर की हैसियत से नहीं बलकि एक इनसान बन कर यहां हम लोग कवर्मेंट की ओफिसर्स नहीं है सच कहूं तो आज इन लोगों ने मुझे विश्वास दिलाया कि होसले से कुछ भी संभाव है मैं आपको बता दू आपके सामने कोई कलेक्टर नहीं बलकि एक साधार नौरत खड़ी है लेकिन कलेक्टर बनके मुझे इस बात का एहसास हुआ कि पावर में रहकर आम एंसान बने रहना कितना मुश्किल हो सकता है अपने ओधे को भुला कर आम नागरिक बनके तंशिका को बचाने की पूरी कोशिश करूँगी मैं अब चाहे कोई कुछ भी कहे मैं किसी की नहीं सुनूँगी मन्टू तुम्ही हो जो दंशिका को बचा सकते हो तुम्हें अंधेरी में डर लगता है ना तुम कुछ मिनिट भी अंधेरी में नहीं रह पाए तो सोचो तुम्हारी बेहन पूरे दिन से उस अंधेरे में पड़ी हुई है और तुम ही उसे उस अंधेरे से निकाल सकते हो तंशिका को बचा कर तुम एक इतिहास तश्टोगे मन्टू इस देश में जब भी कोई ऐसे हाथसे का शिकार होगा और ऐसे रेस्क्यो मिशिन्स होगे तो उनके लिए मिसाल कायम करोगे इसलिए कहती हूँ तुम अपनी बहन को बचा लो आज तुम सिर्फ अपनी बहन को ही नहीं बचाओगे मन्टू बलकि तुम्हार ये काम्याबी हमारे देश के साइंस की नाकाम्याबी को सब के सामने लाएगी उसे बचाने के लिए तुम्हारे पास ज्यादा वक्त नहीं है इस जमीन की गहराई में उतरना चांड तक पहुँचने से भी ज्यादा मुश्किल है, मैं जानती हूँ मैं ये भी जानती हूँ कि तुम ये कर लोगे जाओ मैडम, मेरा बेटा जाएगा मेरे बेटे को भीजिए नहीं मेरा बेटा बेटा जाएगा मैडम अपनी बेहन को मैं खोद लाऊंगा कि अभ्वश्कों अभूशपटेत लोगे कि अभ्वश्दर्णा आमाई भी जानती हो नहीं कि तुम प्रूश्टeln ये जानती है कि अभ्वशन कि अभ्वश्क्वोच्स पमन डेटा कि अभ्वश्के ग्वश्क्र चुम झाल झाल लगता है वो नीचे पहुच गया पूछो उससे वो दन्शीका के पास है क्या तुम उसके पास हो ना बंडो जवाब दो बता उसके पास हो ना चलो उपर कीचो उपर कीचो कीचो मुझे मैंने पकड रखा है किचो, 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 हाँ haoooo । अज़े खत्राइखे ख jeggovicion पंटो से आ प्लिया था ज़़्ै खत्राइखे खि Guiduite मेरे खत्राइखे यह बहुत ज़्चबश् transition सब्सक्राइखे मैरे खत्राइखे खत्राइखे झाल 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 शुक्र मनाओ कि वो बच्ची बच गई अगर कहीं ये तुम्हारा फैसला गलत हो जाता तो ये हम सब के लिए बहुत बड़ी मुश्किल हो जाती देखो मुझे बिलकुल भी गलत मत समझना क्योंकि मुझे उपर जवाब देना होता है परसनली तुमसे कोई प्राब्लम नहीं है माधवी क्यों न तुम मिनिस्टर से बात करती ये बात कानून की किताबों ने मुझे सिखाई ये सिर्फ मेरी बात नहीं भारत के हर नागरिक पर लागू है माधवी मेरी बात सुनो, कुछ भी हो जाये अपनी पोस्ट से रिजाइन मत करना तो एक गुलाम बनकर दूसरे की गुलामी के लिए गाम करूँ दिन रात मेहनत करके कई सपने लेकर हम सविल एक्जाम्स पास करते हैं सर ताकि हम जनता की सेवा कर सके उनके लिए कुछ कर सके पर ऐसा होता नहीं है सर लेकिन इन करप्ट पॉलिटिशन्स की वज़े से हमारे हाथ बन जाते हैं और हम अपने अधिकारों को यूज नहीं कर पाते जब मेरी एजुकेशन और मेरी पोस्ट मेरे किसी काम की ही नहीं और मुझे किसी के इशारों पर काम करना पड़े तो ऐसी पोस्ट पर रहने का क्या फायदा सा जनता की सेवा करना ही मेरी लाइफ का एक मात्रमेशन है मेरी पोस्ट मेरे लिए एक दीवार बन गई है जो लोगों से मुझे दूर रखती है इसलिए मैं रिसाइंड कर रही हूँ लेकिन इन स्वार्थी नेताओं की वज़े से हमारे हाथ बंदे होते हैं मैडम किसी भी तरह उस बच्ची को बचा लीजिए भगवान ने आपको हमारे लिए भेजा है उमर भर आपकी पूजा करेंगे किसी की जान बचा के रातो रात लीडर बनने का सपना देख रही हो अपनी बेटी के हागे हाथ जोड़ रहा है हमारे लिए कुछ करो बेटी नहीं तो यहाँ सम बर जाएंगे हमारे लिए कुछ करो मैं माधवी शपत लेती हूँ कि आज से एक साधारन इंसान बन कर सबके प्रती न्याय प्री रहोंगी सची लगन और महनत से जनता की सेवा करोंगी